Movie start होती है और हम एक कैदी को देखते हैं जिसका नाम जॉन होता है। तभी वहाँ कुछ लोग आकर जॉन को घसीटते हुए बाहर ले जाने लगते हैं। अब वो जॉन को उस जेल के बैल्कनी पर ले जाते हैं और हम देखते हैं कि उस जेल के बाहर बहुत से लोग जमा हुए होते हैं और सभी जॉन को गालियां देने लगते हैं। तभी एक जेलर सभी के सामने ये ऐलान कर देता है कि जॉन को दो दिन बाद शहर के बीचों बीच सजा दी जाएगी। यह सुनकर सभी लोग खुशी से चिल्लाने लगते हैं। अब हमें फ्लैशबैक का सीन दिखाया जाता है जहां एक औरत एक बच्चे को जन्म देती है। अब उस औरत के पहले भी चार बच्चे जन्म हो चुके थे जो पैदा होते ही मर जाते थे, जिसके कारण उस औरत को लगता है कि ये बच्चा भी मरा हुआ पैदा हुआ है और वो उस बच्चे को वहीं छोड़ के जाने लगती है। पर तभी वो बच्चा रोने लगता है, जिसके कारण सभी को ये लगता है कि वो औरत उस बच्चे को मरने के लिए वहां छोड़ के भाग रही है, जिसके कारण उस औरत को फांसी की सजा दे दी जाती है और उस बच्चे को एक अनाथ आश्रम में भेज दिया जाता है। वहीं उसे जॉन नाम दिया जाता है। उस अनाथ आश्रम की पहले से ही हालत बहुत खराब होती है, जिसके कारण सभी बच्चे मिलकर जॉन को मारना चाहते थे, पर सही वक्त पर वहां अनाथ आश्रम की ऑनर आ जाती है जो जॉन को बचा लेती है। अब धीरे धीरे जॉन बड़ा होने लगता है, पर बड़ा होने के बावजूद जॉन अभी तक कुछ बोल नहीं पाता था। पर जॉन दो पावर्स से गिफ्टेड होता है, एक ये कि उसके सूंघने की शक्ति बाकी सभी लोगों से बहुत ज्यादा होती है और दूसरी ये कि जो कोई भी जॉन को छोड़ के जाता है उसकी तुरंत मौत हो जाती थी। अब धीरे धीरे वक्त के साथ जॉन बड़ा होने लगता है और अब वो थोड़ा थोड़ा बोलने लगता है। अब अनाथ आश्रम की ओनर एक दिन जॉन को एक जानवरों की खाल बेचने वाले व्यापारी से बेच देती है। जैसे ही जॉन अनाथ आश्रम की ओनर से दूर जाता है तो उसे कुछ लुटेरे पैसे के लिए जान से मार डालते हैं। अब वो चमड़े का व्यापारी जॉन से बहुत काम करवाता था। जॉन वहीं अब और बड़ा हो जाता है और एक दिन वो व्यापारी जॉन को पेरिस के मार्केट में सामान बेचने के लिए ले जाता है। जॉन को वहाँ एक खुशबू आती है। अब जॉन को वो खुशबू बहुत अच्छी लगती है और वो उसका पीछा करने लगता है और वो उसका पीछा करते हुए एक दुकान के पास पहुंच जाता है जो कि एक परफ्यूम की दुकान होती है जहां लोग परफ्यूम खरीद रहे होते हैं। अब जॉन को वहां और एक खुशबू मिलती है और वो उसका भी पीछा करने लगता है। तभी उसे पता चलता है कि वो खुशबू एक लड़की से आ रही होती है जो फल बेच रही थी। जॉन उस लड़की के पास जाता है। तभी वो लड़की जॉन को अपने पीछे देखकर डर जाती है। अब वो लड़की जॉन को भूखा समझकर फल देती है, पर जॉन उस लड़की के हाथ सूंघने लगता है। उस लड़की को ये अच्छा नहीं लगता और वो वहां से चली जाती है। फिर भी जॉन उस लड़की का पीछा नहीं छोड़ता और उसे सूंघते हुए उसके पास चला जाता है, जिससे वो लड़की डर जाती है और चिल्लाने लगती है। पर जॉन अपने हाथों से उस लड़की के मुंह को दबा लेता है ताकि उसकी आवाज लोगों तक ना पहुंचे, जिसके कारण उस लड़की की मौत हो जाती है। अब जॉन उस लड़की के मर जाने के बाद भी उसे सूंघने लगता है, पर अब उसे उस लड़की से कोई खुशबू नहीं मिलती। अब हमें बाल्दीन नाम का एक शख्स दिखाया जाता है जो परफ्यूम बनाता था, जिसकी परफ्यूम पहले पेरिस में लोग खूब पसंद किया करते थे, पर अब उसके दुकान पर कोई नहीं आता। एक दिन बाल्दिनी के दुकान में उसका असिस्टेंट आता है जो कि एक परफ्यूम का बोतल बाल्दिनी को देता है जो उसने खुद बनाई हुई होती है, पर बाल्दिनी उस परफ्यूम का ज्यादा भाव नहीं देता।
वहीं बाद में उसके असिस्टेंट के वहां से जाने के बाद वो उस perfume को सूंघ के पता लगाने की कोशिश करता है कि उस perfume में किन किन चीज़ों का यूज़ किया है, पर वो इस काम में असफल होता है। तभी वहां जॉन खाल की डिलीवरी देने आता है और उसे वहां से perfume की खुशबू आने लगती है। जॉन को बाल्दिनी से भी खुशबू आती है। अब जॉन बाल्दिनी से बोलता है कि उसने जो perfume लगाया है वो बेकार है। अब यह सुनकर बाल्दिनी को गुस्सा आता है और वो जॉन से उसका फॉर्मूला पूछता है, पर जॉन को सारी चीज़ों का नाम पता नहीं होता क्योंकि वो अनपढ़ होता है। पर वो बाल्दिनी से बोलता है कि वो उसके लिए सेम perfume बना सकता है और अब जॉन उसे वैसा ही perfume बनाकर देता है। अब बाल्दिनी जब उस perfume को सूंघता है तो उसे पता चल जाता है कि जॉन में भी जरूर कोई बात है। अब जॉन उसे ये बोलता है कि वो उसे इससे भी बेहतर perfume बनाकर दे सकता है और जॉन तुरंत उस perfume को बनाकर बाल्दिनी को दे देता है, पर बाल्दिनी उसे ट्राई करने से मना कर देता है। पर जॉन के वहां से जाने के बाद बाल्दिनी उस perfume को सूंघता है तो उसे सूंघते ही उसे स्वर्ग में होने जैसा एहसास होता है। अब अगले दिन ही बाल्दिनी जॉन को उस चमड़े के व्यापारी से खरीद लेता है और जॉन के वहां से जाते ही उस चमड़े के व्यापारी की मौत हो जाती है। अब बाल्दिनी जॉन को perfume बनाने के तरीके दिखाता है और उसे बोलता है कि अब तक दुनिया में सिर्फ बारह perfume बने हैं और आज तक कोई तेरहवां perfume नहीं बना पाया, पर जब कोई तेरहवां perfume बना लेगा तो वो इस दुनिया की सबसे बेहतर perfume होगी। अब जॉन बोलता है कि वो उस तेरहवें perfume को जरूर बनाएगा। अब जॉन बाल्दिनी के लिए perfume बनाना शुरू कर देता है और अब बाल्दिनी की दुकान में भी फिर से रौनक आने लगती है। सभी लोग सिर्फ बाल्दिनी की दुकान से ही perfume लेने आते थे। अब बाल्दिनी जॉन को perfume बनाने के सभी तरीके सिखाता है, पर जॉन को उसके तरीके पसंद नहीं आते क्योंकि उसके तरीके में कमियां होती है जो जॉन को बिल्कुल बेकार लगती है। इसके कारण वो तेरहवां perfume नहीं बना पा रहा था। अब जॉन दुखी हो जाता है और वह बहुत बीमार भी हो जाता है। अब यह सब देखकर बाल्दिनी भी परेशान हो जाता है क्योंकि जॉन अगर मर गया तो उसके perfume का बिजनेस फिर से बंद हो जाएगा। अब एक दिन बाल्दिनी जॉन के पास आता है और बोलता है कि उसे अगर तेरहवां perfume बनाना है तो उसे ग्रासो जाना होगा जो फ्रांस में होता है। पर जॉन को वहां भेजने से पहले बाल्दिनी जॉन से perfume बनाने के सौ फॉर्मूले सीख लेता है, जिसके बदले बाल्दिनी जॉन को कुछ पैसे देता है। अब जॉन वहां से तेरहवां perfume बनाने के लिए ग्रासो की ओर निकल जाता है और दूसरी ओर जॉन के जाते ही बाल्दिनी का घर ढह जाता है, जिसके कारण उसकी मौत हो जाती है। अब जॉन ग्रासो पहुंचकर एक औरत के यहाँ काम करने लगता है, जहाँ वो जानवरों के शरीर से खुशबू निकालने के तरीके सीखता है।
अब जॉन उस तरीके को इंसानों में भी आजमाना चाहता था, जिसके कारण वो एक लड़की को किडनैप कर लेता है और उसके शरीर से खुशबू निकालने की कोशिश करता है, पर वो इस काम में असफल होता है। फिर भी जॉन हार नहीं मानता और फिर से एक वेश्या को बुलाता है और उसे मारकर उसके शरीर से दूसरे तरीके से परफ्यूम निकालने की कोशिश करता है और इस बार जॉन सफल हो जाता है। अब उसे इंसानों से खुशबू निकालने का तरीका भी पता चल जाता है। अब जॉन ये फैसला करता है कि वो अलग अलग लड़कियों को पकड़कर उनसे परफ्यूम निकालेगा, जिसके लिए वो एक पार्टी में जाता है और दो जुड़वा बहनों को किडनैप करता है। अब वो उन जुड़वा बहनों को मारकर उनसे दो अलग अलग परफ्यूम बनाता है। अब जॉन शहर से अलग अलग लड़कियों को किडनैप करता है और वो उन लड़कियों को मारकर उनसे वो बारह तरह की परफ्यूम बना लेता है। अब लड़कियों के गायब होने के कारण पूरे शहर में अफरा तफरी का माहौल हो जाता है और सभी अपने घर के बाहर ताले लगाना शुरू कर देते हैं। अब पूरे शहर में कर्फ्यू लगा दिया जाता है और लड़कियों का घर से निकलना बैन कर दिया जाता है। अब हमें एक मशहूर व्यक्ति को दिखाया जाता है जिसका नाम एंथोनी होता है, जो पूरे शहर का एक जिम्मेदार व्यक्ति होता है। वो कोर्ट में जज के सामने ये बोलता है कि अब तक उन्हें जितने भी लड़कियों की बॉडी मिली है उनमें कोई जोर जबरदस्ती के निशान नहीं थे, यानी जिसने भी उन्हें मारा है वो कुछ और ही चाहता है। पूरे शहर में डर का माहौल हो जाता है। अब शहर के लोग इसे कोई शैतानी शक्ति मानकर चर्च में जाते हैं। वहीं एक आदमी भागते हुए आता है।
अब वो आदमी सभी से ये बोलता है कि वो कातिल पकड़ा गया।
पर यह बात एंथोनी को हजम नहीं होती कि जो इंसान इतने लड़कियों को मार चुका है वो इतनी आसानी से पकड़ा गया। अब एंथोनी की भी एक बेटी होती है जिसका नाम लॉरा होता है, जिसके कारण वो अपनी बेटी का फिक्र करने लगता है। वो लड़की काफी सुंदर होती है, जिसके कारण उसे लगता है शायद जॉन का अगला शिकार वही होगी। अब एंथोनी अपने बेटी को लेकर ग्रासो शहर को छोड़कर जाने लगता है, पर जॉन को उसके परफ्यूम से उसके वहां से जाने की बात पता चल जाती है। अब जॉन लॉरा का पीछा करने लगता है। दूसरी ओर उस वेश्या का कुत्ता जॉन के घर में होता है, जो अपने मालकिन की खुशबू सूंघते हुए जमीन को खोदने लगता है। अब वो कुत्ता जमीन खोदकर वहां से उस वेश्या के कपड़े बाहर निकाल देता है, जिसे वहां एक आदमी देख लेता है और वो आदमी वहां पुलिस बुला लेता है। अब पुलिस के वहां छानबीन करने के बाद वहीं उनको सभी लड़कियों के कपड़े और बाल मिलते हैं। वहीं एंथोनी अपनी बेटी के साथ एक होटल में ठहर जाता है, जहां लॉरा के सो जाने के बाद एंथोनी लॉरा के कमरे के दरवाजे को लॉक कर देता है और उसकी चाबी अपने पास रख लेता है। पर जॉन उस होटल में भी पहुंच जाता है और उस चाबी को भी चुरा लेता है। अब जॉन लॉरा को भी मार डालता है, जिससे वो एक परफ्यूम बना लेता है। अब जॉन सभी परफ्यूम को मिलाकर तेरहवां परफ्यूम भी बना लेता है, पर तभी वहां पुलिस आ जाती है और वो जॉन को पकड़ लेती है। और अब कहानी प्रेजेंट में शिफ्ट हो जाती है। अब जॉन को मौत की सजा दे दी जाती है और उसे मरते हुए देखने के लिए वहां पूरे शहर के लोग इकट्ठा हुए होते हैं।
अब जॉन उस तेरहवें परफ्यूम को अपने पूरे शरीर पर लगा लेता है, जिसे सुनते ही जॉन को मारने वाला वो व्यक्ति सभी से ये बोलने लगता है कि जॉन बेकसूर है। अब जॉन उस परफ्यूम को एक रुमाल पर लगाकर उसे हवा में लहराने लगता है, जिसके कारण वहां खड़े सभी लोग उस परफ्यूम को सूंघते ही मदहोश हो जाते हैं और सभी आपस में प्यार करने लगते हैं। पर अब जॉन को उस लड़की की याद आती है जिसे उसने पहली बार मार डाला था और उसे ये लगने लगता है कि काश उसने उस लड़की को ना मारा होता तो वो लड़की आज उसके साथ होती। अब जॉन वहां जाने लगता है जहां उसका जन्म हुआ था। अब जॉन वहीं पर एक परफ्यूम का बोतल खोल लेता है और उसे अपने शरीर पर लगा लेता है, जिसके कारण वहां के लोग उस पर टूट पड़ते हैं और जॉन की भी वहीं मौत हो जाती है। इसी के साथ हमारी आज की एक्सप्लेनेशन भी यहीं खत्म होती है।